Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सलाम, नमस्ते, राधे राधे। दुआ करता हूँ कि हर इंसान अपनी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ करता होगा, आगे बढ़ने की कोशिश करते होंगे, या फिर अभी भी आपने हिम्मत नहीं हारी है। अगर आपको किसी भी रिश्ते में धोखा मिला है या जो आपने सपना देखा था वो टूट चुका है, आपके पार्टनर आपसे दूर चले गए, उन्होंने आपका साथ छोड़ा जो कि आपने नहीं सोचा था, ऐसा कुछ हुआ आपकी ज़िंदगी में जो कि बहुत ज़्यादा शॉकिंग था या फिर आपको बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है इस वक्त और आप इस वीडियो में आए हैं तो आप सही जगह पर आए हैं। अभी लाइक कीजिए, अभी सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, क्योंकि आज इस candle wax reading में हम जानने की कोशिश करेंगे कि आज आपके पार्टनर की current feelings आपके लिए क्या है, क्या है उनके deep emotions और वो आपको लेकर क्या सोचते हैं, आगे वो क्या एक्शन ले सकते हैं या उनके एनर्जी में क्या बदलाव आया है, ये सब कुछ हम जानने की कोशिश करेंगे। प्लीज़ पॉजिटिव रहिए, अपने पार्टनर को ज़रूर याद कीजिए, चाहे आपके पार्टनर मेल हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं और सिंगल मैरिड भी हो सकते हैं। किसी भी टाइप के रिश्ते में आप हो और सभी ज़ोडिएक साइंस यहाँ पर आ जाती है, तो ज़्यादा करके राशि के ऊपर फोकस मत कीजिए, लेकिन एनर्जी के ऊपर फोकस कीजिए। अगर रीडिंग आपके साथ रेजोनेट नहीं होता है तो ये आपके लिए नहीं है, किसी और के लिए हो सकता है। जिनके लिए ये बनेगा, जिनकी एनर्जी यहाँ पर आएगी या जिन जिन लोगों के पार्टनर की एनर्जी यहाँ पर आएंगी, उनको खुद ही समझ में आएगा कि ये रीडिंग उनका है। तो चलिए पॉजिटिविटी के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं और यहाँ पर हम tarot कार्ड से पहले चेकआउट करेंगे आपके पर्सन की करंट एनर्जी में क्या है, क्योंकि एनर्जी बदलती रहती है। आज अगर वो नाराज हैं तो कल खुश हो सकते हैं, कल अगर खुश हैं तो परसों वो रोमांटिक हो सकते हैं। तो एनर्जी चेंज होती रहती है, इसलिए मैं कहता हूँ कि एनर्जी पर्सनल रीडिंग भी बुक कर सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है, जहां पर आपको कॉल्स नहीं करने हैं, आप सिर्फ और सिर्फ मुझे मैसेज ही कर सकते हैं। मैसेज करने के बाद आपको आपका रीडिंग आपको बुक करना होता है, उसके बाद आपको टाइम दिया जाता है, उस वक्त आपको मिल जाता है रीडिंग। ऐसे ही कभी भी आप कॉल करके नहीं बता सकते मेरा रीडिंग करो, ऐसा नहीं होता है। बाकी लोगों को टाइम दिया जाता है, तो उसमें अगर आप आपको टाइम मिलता है तो उसी वक्त किया जाता है, अगर टाइम नहीं है तो आगे का टाइम दिया जाता है। तो समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आपके जैसे और भी जो लोग हैं ना जो कि रीडिंग लेना चाहते हैं, यहाँ पर कार्ड्स थोड़े से मिक्सअप हुए हैं तो उन्हें हम निकालेंगे किसी और डेक से। यहाँ पर आ चुके हैं लगता है, सॉरी यहाँ पर चार कार्ड्स आ चुके थे। चले रीडिंग को शुरू करते हैं। प्लीज अपने पार्टनर का नाम लेना बहुत जरूरी है जब मैं कार्ड शफल करता हूँ। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं जितने भी लोग अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन क्या सोच रहे हैं। एंजल्स प्लीज मुझे गाइड करें, एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज गाइड करें।
नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, यानी कि पर्सन की खुशी आपके साथ है, तो अभी उनको महसूस होने लगा है कि अगर इनको खुश रहना है तो आपके साथ रिश्ता जोड़ना ही होगा, आपसे मिलना ही होगा, आपके साथ बात करनी ही होगी, ऐसा वो सोचते हैं। भले अभी तक ये दूर रहे थे, किसी की बातों में आकर आ, इन्होंने किसी और की बात सुनी लेकिन अपनी दिल की बात नहीं सुनी, क्योंकि मुझे यहाँ पर लगता है कि पर्सन के दिल में आप हो। भले ये पर्सन आपको बताए या आपसे दूर चले गए हैं, आपसे झगड़ा किया है, आ, आपको ब्लॉक किया है, फिर भी ये पर्सन आपको ही याद करते हुए नजर आते हैं, क्योंकि ये जो खुशियां हैं ना उनको वो आप ही दे सकते हो। ये पर्सन रात को आपके बारे में सपने देखते हैं, ज़्यादा करके रात को आपके बारे में जब ये अकेले होते हैं। हो सकता है कि ये पर्सन जॉब करते हैं, हो सकता है ये पर्सन कोई बिजनेस करते हैं, लेकिन रात गुजारना इस पर्सन को बहुत मुश्किल होती है। मैं यहाँ पर आपको यही कहना चाहूँगा कि ये पर्सन रात को नहीं सोते, आपके बारे में बुरे बुरे ख्याल आते हैं, रोते हैं। ये पर्सन बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी में होते हैं, क्योंकि दिन भर आप किसी और लोगों के साथ होते हैं, अपने कलीग्स होते हैं, दोस्त होते हैं, तो कैसे भी आपका दिन गुजर सकता है। लेकिन रात को जब आप सोने जाते हैं तो उस शख्स का आपको ख्याल ज़रूर आता है जिसके बारे में आपको फीलिंग्स हैं। तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड और बहुत ज़्यादा रात को आपको याद करके रोते हुए मुझे नजर आते हैं, आपको बहुत ही ज़्यादा मिस करते हैं। ये पर्सन अभी कुछ ना कुछ डिसीजन लेने वाले हैं, या हो सकता है कि ईगो एटीट्यूड में आकर ये पर्सन ने आपके साथ रिश्ता तोड़ा। आप कुछ कहना चाहते थे जो कि ये पर्सन सुनने के मूड में नहीं थे। हमेशा ये पर्सन मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, ऐसा ही करो, ऐसा करते होंगे आपको। तो अपनी बात रखनी है इस पर्सन को। आप क्या चाहते हो वो सेकंड, उनका फर्स्ट, मतलब ऐसा हमेशा ये पर्सन ने किया है। चैरियट का कार्ड ये भी कहता है कि ये पर्सन लॉन्ग डिस्टेंस में अगर है तो ट्रैवल करके आपकी तरफ आ रहे हैं। चैरियट का कार्ड ये मुझे यहाँ पर ये कह, कह, कहने की कोशिश करता है। थोड़े से वर्ड्स मेरे स्टैमरिंग हो रहे हैं आज, पता नहीं किसकी एनर्जी है। तो ये कार्ड मुझे यही कहता है चैरियट का कि पर्सन लॉन्ग डिस्टेंस में है, आपकी तरफ आ रहे हैं, ट्रैवल करके ऑन द वे है। ये पर्सन ट्रेन से आ रहे हैं, फ्लाइट से आ रहे हैं, बाइक से आ रहे हैं, किसी भी टाइप से आ सकते हैं, लेकिन आ सकते हैं। नेक्स्ट ये पर्सन ऐसा लगता है कि दिल की बात नहीं सुनी और दिमाग से काम लिया है, ऐसा मुझे लगता है। दिल की बात सुनना बहुत ज़रूरी है, ज़्यादा करके लव रिलेशनशिप में, क्योंकि दिल ही आपका उस इंसान के लिए धड़कता है जिससे आप प्यार करते हैं। वो कहीं ना कहीं ये पर्सन ने आपको नज़रअंदाज किया है या आपको ऑप्शन में रखा। अब ये इसकी हालत बहुत ज़्यादा over thinking, depress situation, tension बहुत है इस पर्सन को, और ये पर्सन रास्ता ढूंढने की कोशिश करते हैं। ये पर्सन ने सोच समझकर कुछ ना कुछ डिसीजन लिया है और ये पर्सन अभी अपने आप को तकलीफ नहीं देना चाहते हैं। आपको तक, तकलीफ ये पर्सन ने दी है, आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि ये पर्सन खुश रहे। ये पर्सन आप देख सकते हैं हालत बहुत ही ख़राब है इस पर्सन की, आपके बारे में सोच विचार कर रहे हैं और ये इनकी हरकतों के वजह से ही है।
अगर ये पर्सन आपका साथ ही नहीं छोड़ते, आपको जो कहना है उसके बारे में ये पर्सन सोचते या फिर सुनते, तो ऐसा इनकी ज़िंदगी में नहीं होता, ऐसा मुझे लगता है। तो कहीं ना कहीं पर्सन ही जिम्मेदार है इस सिचुएशन के लिए कि उनको इस तरीके से डिप्रेस्ड होना पड़ा। इनका टेंशन बढ़ने की वजह इनका ही स्वभाव हो सकता है, इनकी हरकतें हो सकती हैं या इनका गुस्सा भी हो सकता है। और भी चेकआउट करेंगे कुछ कार्ड्स लेकर क्या एनर्जी आपके लिए है आज। प्लीज़ अपने पार्टनर को याद करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर ऐसा मुझे लगता है कि आपने इस पर्सन को बहुत ज़्यादा पैसे दिए हैं, बहुत बहुत ज़्यादा तोहफे दिए हैं, गिफ्ट्स दिए हैं इस पर्सन को, आ, बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है। जब जब ज़रूरत पड़ी है इस पर्सन को आपने हेल्प की है, बिना किसी बता किसी को बताए आपने अपनी सैलरी दे दी इस पर्सन को, इनके अकाउंट में ट्रांसफ़र किए पैसे, बहुत ख्याल रखा इस पर्सन का। लेकिन ये पर्सन इस चीज़ों को भूल गए और वो भी झटके में, जो कि आपको तकलीफ दे रहा है। अगर आप कुछ ऐसा नहीं करते ना इस पर्सन के ऊपर तो आपको तकलीफ नहीं होता, होती नहीं, क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि मैंने तो कुछ नहीं किया उसके लिए, ठीक है, लेकिन आपने किया है इस पर्सन के लिए, इसलिए आपको तकलीफ होती है। इस पर्सन की खुशी के लिए आपने सब कुछ दे दिया इस पर्सन को, जो कि आपको अभी बहुत महंगा पड़ रहा है कि मैंने ऐसा नहीं करना था या इस पर्सन की बातों में मुझे नहीं आना था, क्योंकि ये पर्सन ने क्या किया आखिर में आपके साथ, आपका साथ छोड़कर अकेले आपको रख कर चले गए और आपने इतना वक्त बर्बाद किया इस पर्सन के साथ, ये सोचकर कि ये पर्सन आपका साथ निभाएंगे या जो वादा किया है वो कहीं ना कहीं निभाएंगे, या अगर वो गुस्से वाले इंसान हैं तो धीरे-धीरे वो आपको समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन कुछ चेंजेस आपको नहीं दिखाई दे इस पर्सन में। आप इस पर्सन को प्यार देते गए लेकिन वापस आपको नहीं मिला और आप वेटिंग में रहे कि मुझे प्यार ये पर्सन कब करेंगे, आ, मेरे को शादी का कमिटमेंट कब देंगे, मेरे साथ रिश्ता तो रखा है, मेरे साथ अच्छे से बात तो करते हैं, लेकिन कमिटमेंट कब देंगे। ये सब चीज़ें यहाँ पर मुझे दिखाई देती हैं जो कि आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी। ये पर्सन वापस आपकी ज़िंदगी में आ रहे हैं या ऐसा इंसान आपकी ज़िंदगी में वापस आ रहा है जिसको आप पहले से जानते हैं लेकिन बीच में no contact रहा है। ये आपके बचपन के दोस्त हो सकते हैं, बचपन की सहेली हो सकती है आपकी, या ऐसा कोई इंसान जिसके लिए आपके दिल में फीलिंग्स थी, बहुत ही स्पेशल इंसान, कॉलेज फ्रेंड हो सकता है, या एक साथ आप दोनों कहीं पर पढ़ने गए थे या कहीं ना कहीं हॉस्टल में रुके थे, पीजी में रुके थे आप लोग एक साथ और आप दोनों को पता है, एक दूसरे को जानते हैं। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है किसी ऐसे पुराने दोस्त से आप मिलने वाले हैं या किसी पुराने दोस्त से अगर आप प्यार करते हैं तो वो पर्सन आपको अचानक आपके सामने आ सकता है, जिसको आपने मतलब अपनी ज़िंदगी से भुला दिया था, अपने अपनी लाइफ में आप बिजी रहे और वो पर्सन भी अपनी लाइफ में बिजी रहे। तो ऐसा कोई इंसान आपकी ज़िंदगी में ज़रूर वापस आएगा। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि अचानक आपके घर में कोई मेहमान भी आ सकते हैं। सेवन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, तो मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है हाँ, यहाँ पर मुझे और एक बात कहनी है कि मेहमान कोई आ सकते हैं आपके लिए रिश्ता लेकर, ये मुझे कहना था। तो कोई मेहमान या कोई करीबी आपके दोस्त, या ऐसा हो सकता है कि आपकी माँ के दोस्त या आपके पिताजी के कोई फ्रेंड एक रिश्ता लेकर आ सकते हैं आपके लिए, ऐसी यहाँ पर एनर्जी आई है। नेक्स्ट यहाँ पर है सेवन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, यानी कि पर्सन मेहनत तो कर रहे हैं, स्ट्रगल्स कर रहे हैं। हो सकता है ना कि आप जैसा सोच रहे हैं वैसा कुछ भी ना हो। ये पर्सन ने आपको छोड़कर आ, मतलब झूठा नाटक नहीं किया, लेकिन करियर को या अपनी जिम्मेदारी उठा रहे हैं ये पर्सन, ऐसा मुझे लगता है। हो सकता है कि कुछ जिम्मेदारियां इस पर्सन की हैं और आप पीछे पड़े थे शादी के लिए, जिसके लिए वो रेडी नहीं थे। मतलब शादी करना है तो आपको सुखी तो रखना है, खुशी तो आपको देनी है, और उनमें वो नहीं थी, आ, हिम्मत नहीं थी या उनकी कंडीशन ऐसी नहीं थी कि आपको खुश रख सके। तो ये पर्सन मेहनत कर रहे हैं, साथ ही साथ ये आपके पास वापस भी आना चाहते हैं, मतलब आपके दिल में वो जगह बनाना चाहते हैं, आपको वो हर एक खुशी देना चाहते हैं जो कि अभी तक वो पर्सन ने नहीं दी थी। मतलब जो आपका इंतज़ार था वो ख़त्म होते हुए नजर आता है। ये पर्सन वापस ज़रूर आएंगे। न्यू बिगिनिंग मुझे यहाँ पर नजर आती है क्योंकि डेथ का कार्ड है, तो न्यू बिगिनिंग है, नई शुरुआत है। यहाँ पर कुछ टॉक्सिक रिश्ते से निकलकर आप अपने आप को एक ऐसे रिश्ते में देखना चाहते हैं कि ऐसा पार्टनर आपकी ज़िंदगी में आए या ऐसा इंसान का रिश्ता आपको आए जो कि आपको समझ सके, आपको खुश रख सके। एक होता है ना आइडल लाइफ पार्टनर का सपना हर एक की ज़िंदगी में होता है, माइंड में होता है, जहन में होता है कि मुझे इस टाइप का पार्टनर काश मिल जाए जो मुझे ऐसी जो मेरी थोड़ी सी नेगेटिव जैसे कि कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कि अगर आपको गुस्सा बहुत आता है तो उसे नज़रअंदाज करने वाला, या फिर और कुछ चीज़ें आपके स्वभाव में हो या फिर आपके बिहेवियर में आपको लगता है कि ये थोड़ी चीज़ें मेरी नेगेटिव है, लेकिन मुझे ऐसा पार्टनर चाहिए कि जैसा मैं हूँ या जैसी भी मैं हूँ वैसा ही मुझे एक्सेप्ट करे। ऐसे उसमें उसके ऊपर ताने ना मारे कि तुम्हारा ये गलत है वो गलत है, मैं जैसे भी हूँ उसको वो पसंद आना चाहिए। ऐसे मुझे यहाँ पर ख्वाहिश आपकी नज़र आती है जो कि पूरी होगी। एक बुरा वक्त ख़त्म होकर एक बहुत ही खूबसूरत वक्त आपकी ज़िंदगी में शुरू होते हुए मुझे नज़र आता है। आ, किसी ने आपको चीट किया है, किसी ने आपको धोखा दिया है, ऐसा मुझे लगता है। जिस रिश्ते में आप रहे हैं वहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट खुशी नहीं मिली है, ऐसा मुझे यहाँ पर कार्ड में दिखाई देता है। हो सकता है कि एक मैरिड पर्सन से डील कर रहे थे आप और ये पर्सन की भागदौड़ हो रही थी आपकी तरफ और अपनी मैरिड लाइफ में, और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि रिश्ते को नहीं संभाल पाए, जिसके वजह से टूट गया आप दोनों का रिश्ता। अगर आप मैरिड पर्सन से प्यार करेंगे तो हमेशा याद रखें ना कि आपको प्यार की कमी महसूस होगी, क्योंकि वो मैरिड है। तो मैरिड पर्सन से आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं रख सकते। अगर आप मैरिड हैं और आपको पता है कि आपको वो शादी की ज़िंदगी भी शादीशुदा ज़िंदगी भी आपको अच्छी से रखनी है और एक अफेयर आपका बाहर है जिसको आप नहीं छोड़ सकते। ऐसे सिचुएशन में अगर आप हैं तो यहाँ पर मुझे लगता है कि आपके पार्टनर फंस गए थे। नई शुरुआत आपकी ज़िंदगी में ज़रूर होगी, हर एक सपना आपका पूरा होगा, पैसा आ रहा है आपकी ज़िंदगी में, कहीं पर अटका हुआ पैसा था तो वो आएगा। न्यू अपॉर्चुनिटीज़, अगर आप जॉब ढूंढ रहे हैं या आपके पार्टनर कहीं जॉब के लिए ट्राई किया था तो पॉजिटिव यहाँ पर कार्ड आया है कि उनको जॉब मिलेगा, अच्छी सैलरी होगी, पैसे अच्छे होंगे और इसके वजह से आपकी शादी भी फिक्स हो सकती है, ऐसा मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली लगता है। बॉटम ऑफ द डेक जो है वो है सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, जो ये कहना चाहती हैं कि पर्सन आपसे मोहब्बत करते हैं बेपनाह, लेकिन आ, ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप होने के कारण आपको कुछ पता नहीं चलता कि ये पर्सन की ज़िंदगी में क्या चल रहा है, क्योंकि वो आपसे दूर है। सोशल मीडिया के ऊपर ये पर्सन आपको मिले होंगे और आपको प्रपोज किया होगा, आ, या हो सकता है कि किसी मैट्रिमोनी साइट के ऊपर अभी अभी आप मिले हैं और आपको उनसे रहा नहीं जाता उनके बिना, मतलब उनको बात करने का तरीका आपको बहुत ही आ, सुंदर लगता है, वो जैसे आपको समझते हैं या बात उनका बात करने का लहजा जो है या बात करने की जो स्टाइल है, आपको बहुत ही आ, एक अट्रैक्शन उस पर्सन की तरफ है। लेकिन लॉन्ग डिस्टेंस के वजह से तड़प मुझे दिखाई देती है कि ये पर्सन के साथ आप कब टाइम स्पेंड करेंगे या ये पर्सन ट्रैवल करके आपकी तरफ कब आएंगे, तो जल्दी ही आएंगे, क्योंकि डेथ का कार्ड यही कहता है कि कोई ट्रैवल करके आते हुए मुझे नजर आता है। चैरियट का कार्ड भी यही कहता है कि कोई ट्रैवल करके आपकी तरफ आता है। तो ऑनलाइन रिश्ते में अगर आप हैं, अभी किसी ने आपको प्रपोज किया है तो ये पर्सन अचानक ट्रैवल करके आ सकते हैं। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज भी आ रही हैं। लकी नंबर्स की बात करेंगे, लकी नंबर नाइन है आपके लिए, लकी नंबर सिक्स है। सिक्स आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए क्योंकि दो थ्री कार्ड्स हैं। सिक्स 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 बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है क्योंकि वो शुक्र का है और जिसका शुक्र बहुत ही स्ट्रांग होता है वो इंसान को अपनी ज़िंदगी में पैसे मिलते हैं, अपनी फैमिली का सुख मिलता है, दोस्तों का सहारा मिलता है, लव लाइफ में बहुत अच्छा करते हैं, करियर में अपॉर्चुनिटीज़ आते हैं, हर एक सुख सुविधा और हर एक लग्जरी मिलती है जिसका नंबर सिक्स होता है, बर्थ डेट या भाग्यांक होता है। तो यहाँ पर छः आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए। सिक्स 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 की एनर्जी है। साथ ही साथ ये सात नंबर का कार्ड पॉजिटिव है, तेरह नंबर का कार्ड एक पॉजिटिव है, एक नंबर। राशि की बात करते हैं, पाइसिस बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव राशि यहाँ पर आई है, यानी कि मीन राशि बहुत ही ज़्यादा है। कैंसर है, कर्क राशि और उसके बाद यहाँ पर है स्कॉर्पियो, वृश्चिक राशि, एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, मकर राशि, वृषभ राशि, कन्या राशि, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि और कुंभ राशि यहाँ पर नजर आती है। तो ये था tarot card reading. अभी हम कैंडल वैक्स में फटाफट देख लेंगे कि आज आपकी पर्सन की क्या सोच है उन आपको लेकर और क्या उनका नेक्स्ट एक्शन हो सकता है। तो प्लीज़ कैंडल के फ्लेम के ऊपर फोकस करके अपने पार्टनर का नाम ज़रूर लीजिए ताकि उनकी एनर्जी यहाँ पर कनेक्ट हो सके। तीन से सात बार उनका नाम लेना बहुत ज़रूरी है।
एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। जितने भी व्यूअर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन की एनर्जी आज क्या है। यहाँ पर मुझे ये लगता है ना कि किसी की मदद से आप दोनों एक होने वाले हैं। हो सकता है कि कोई कॉमन फ्रेंड है, या हो सकता है कि आपका भाई, आपकी बहन चाहते हैं कि आपकी, आपका जो रिश्ता टूटा है पार्टनर को समझा बुझाकर आपकी तरफ लेकर आए या आपको उनकी तरफ लेकर जाए। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि कोई आपको मदद कर, करना चाहता है। अचानक होगा ये चीज़ें कि आप दोनों को एक करने की कोशिश कोई कर रहा है, आपका शुभ चिंतक हो सकता है और ये आपके करीबी है, कोई बाहर का इंसान नहीं है। नेक्स्ट मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है कि ये पर्सन अभी आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। अभी इस वक्त ये पर्सन कुछ गाना सुन रहे हैं और वो गाना मुझे ऐसा लगता है कि आपकी याद ये पर्सन को बहुत ज़्यादा दिला रहा है आपकी, और ये पर्सन रोते हुए मुझे नजर आते हैं, सैड एनर्जी में है और ये पर्सन का मन नहीं लगता है, लेकिन ये आपको भुलाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि कि ये काम पर फोकस रहे ये पर्सन का, या जो भी इनके टास्क हैं, जो भी इनका रूटीन वर्क है, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, ट्रैवल करके जाना पड़ता है ये पर्सन को, तो ट्रैवलिंग के टाइम पर भी इनको आपकी याद बहुत आती है, क्योंकि जब जब ये अकेले रहते हैं ना तब तब आपकी याद बहुत ज़्यादा सताती है इस पर्सन को। ये पर्सन को ये भी लगता है ना कि आपके जैसा कोई उनको मिलेगा भी नहीं, आ, चाहे वो पूरी दुनिया में ढूंढे, आपके जैसा कोई नहीं होगा। और आप बहुत खूबसूरत हो, जैसे भी हो आप खूबसूरत हो। कभी-कभार ये आपको नहीं समझते हैं, कभी-कभार ये आपसे गुस्सा करते हैं, कभी-कभार ये आपसे नाराज़ रहते हैं, लेकिन ये पर्सन के दिल में प्यार मुझे दिखाई देता है आपके लिए। ये पर्सन ना आपको अगर ये पर्सन ने वादा किया था शादी का, या फिर ये पर्सन ने वादा किया था साथ निभाने का ज़िंदगी भर, और बीच में ऐसा कुछ हुआ कि जिसके वजह से ये पर्सन थोड़े से दूर चले गए और ये अचानक हुआ है आपके ज़िंदगी में जिसके बारे में आपने सोचा नहीं था, क्योंकि इसके पहले भी होता था, झगड़ा होता था या फिर फाइट्स होती थी छोटी-मोटी, या नाराज़गी होती थी, लेकिन कभी आपके पार्टनर आपको छोड़कर नहीं गए थे। लेकिन इस बार ऐसा हुआ कि वो आपको छोड़कर ही चले गए और ये एनर्जी बहुत ही नेगेटिव है जो आपके पार्टनर को आपसे बहुत ज़्यादा दूर, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर ड्रॉप्स तो गिरे, लेकिन एक ड्रॉप इतना दूर चला गया जो एक साइड में, तो ये मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि ये दूरी बहुत ज़्यादा है। मतलब आपके पार्टनर ने भी सोच समझकर प्लानिंग नहीं था उनका कि आपसे दूर जाना है या फिर आपको तड़पाना है, लेकिन उनको ऐसा उस वक्त उन्होंने वो डिसीजन लिया जो कि गलत था। वो मानते हैं कि उनकी गलती हुई, उन्होंने जो डिसीजन लिया वो बिल्कुल बेकार था, बिल्कुल गलत था, लेकिन उस वक्त उनका दिमाग काम नहीं कर रहा था और ऐसा उन्होंने किया। तो अभी कुछ ना कुछ ये पर्सन एक स्टेप आगे लेना चाहते हैं, आपके बारे में सोचना चाहते हैं, ईगो एटीट्यूड अपना साइड में रखकर सब कुछ ठीक करना चाहते हैं। हो सकता है कि इन्होंने गुस्सा किया, अभी इनको उस चीज़ का जैसे कि एहसास होने लगा कि अरे यार मेरी ही गलती थी, मैंने ऐसा नहीं करना था, मेरा ही गुस्सा मेरे ऊपर भारी पड़ा और अभी दूरियां हो गई, अच्छा खासा हमारा चल तो रहा था रिश्ता। मतलब ये उनकी ऐसी सोच है, आपके बारे में सोचता है कि आपने बहुत कुछ किया इसके लिए और ये पर्सन ने आपको जैसे कि एक साइड में रख दिया है, छोड़ दिया आपका साथ। और ये कहीं ना कहीं ये गलत था, सबसे ज़्यादा गलत पॉइंट इस पार्टनर का, उनको खुद ही एहसास होता है कि आपका साथ छोड़ना ये गलत था, नाराज़ उनको रहना था। अगर किसी चीज़ होती है, इंसान है तो फीलिंग्स है, नाराज़गी है, तो अगर वो नाराज़ रहते तो ठीक था, आ, मतलब आप मनाते, लेकिन ये आपसे इतने दूर चले गए। यहाँ पर मुझे लॉन्ग डिस्टेंस दिखाई देता, मतलब बहुत दूर गए जो आके आपको तकलीफ देता है। और दूर जाने के बाद ये पर्सन ने हो सकता है कि आपको ब्लॉक किया, हो सकता है कि ये पर्सन आपको इग्नोर करने लगे, मतलब फ़ोन ना लेना या फिर फ़ोन देखना, आपको पता चलता है कि इन्होंने आपकी मैसेज देख ली, इन्होंने आपका फ़ोन रिसीव, मतलब उनको पता चला कि उन्होंने देख लिया, लेकिन फिर भी आपको रिवर्ट बैक नहीं करते थे। मतलब वो चीज़ एक है ना जो जैसे कि आपकी सोच है कि इतना वक्त गुजारने के बाद ये पर्सन अचानक ऐसे एक्टिविटी मतलब ऐसी कर क्यों कर सकते हैं आपके साथ हरकत, मतलब बिल्कुल ही नज़रअंदाज, जैसे कि मैं उनके लिए मायने नहीं रखती या नहीं रखता, इस टाइप की सिचुएशन। मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है किसी के लिए कि आप लोग जो है ना अढ़ा ढाई साल से रिश्ते में हैं, टू एंड हाफ इयर्स, या फिर हो सकता है तीन साल से आप रिश्ते में हैं, बहुत स्ट्रांग रिलेशनशिप दिखाई देता है और अचानक आपने रिश्ता तोड़ा या फिर आपके पार्टनर ने बोला कि मैं तुम्हारे साथ आगे रिश्ता नहीं बढ़ाना चाहता या बढ़ाना नहीं चाहती, तो तुम मूव ऑन करो, मुझे नहीं रहना, लेकिन आपका दिल नहीं मानता है। भले आपके पार्टनर ने आपको कहा है कि मैं और आगे तुम्हारे साथ नहीं जा सकता, नहीं जा सकती, बस हमारा सफ़र इतना ही था, लेकिन ये चीज़ आपको कहीं ना कहीं आपका दिल नहीं मानता है। आपका दिल यही कहता है कि ये पर्सन अभी गुस्से में है, अभी आ, हो सकता है कि वो बहुत ज़्यादा आपके ऊपर खफा है, नाराज़ है, किसी चीज़ से हर्ट है। तो धीरे धीरे जैसे दिन बढ़ेंगे आपकी याद इस पर्सन को परेशान करेगी और वापस लेकर आएगी आपकी तरफ। ये आपको स्ट्रांगली आपका दिल कहने की कोशिश करता है कि ये पर्सन आपके पास आएंगे क्योंकि आपका प्यार झूठा नहीं है। आपने बहुत दिया इस रिश्ते में, बल्कि आपने एक्सपेक्टेशंस नहीं रखी कि मुझे कुछ मिलेगा इसके बदले में, मुझे पैसे मिलेंगे, मुझे तोहफे मिलेंगे, ये आपने नहीं सोचा। आप जैसा रिश्ता है, आपको ये पर्सन अच्छे लगे, आपने रिश्ता रखा। तो ये चीज़ ये पर्सन को लगता है कि अभी उनको फील होता है आपके पार्टनर को कि उन्होंने आपके लिए कुछ भी नहीं किया।
मतलब आपने अगर हंड्रेड परसेंट किया तो उन्होंने टेन परसेंट दिया होगा, तो बहुत फ़र्क दिखाई देता है। गिव एंड टेक यहाँ पर मुझे बहुत ही फ़र्क दिखाई देता है कि जो आपको मिलना चाहिए था ना वो आपको नहीं मिला है। बहुत सारी चीज़ें, इस पर्सन का वक्त आपको नहीं मिला है, इस पर्सन की तरफ से उतना प्यार आपको नहीं मिला है, इस पर्सन ने आपकी कोई इच्छा पूरी नहीं की है। मतलब इस ये रिश्ता तो था, लेकिन क्यों रिश्ता था? क्योंकि आपको बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड इस पर्सन के साथ फील होता था कि ये मेरे सब कुछ है। और अभी ये पर्सन जब आपसे दूर गए हैं ना, तो ये आपको तकलीफ तो देकर गए, लेकिन खुद भी तकलीफ में मुझे दिखाई देते हैं। तो राशि की बात करते हैं, कौन सी राशि यहाँ पर आई? वृश्चिक राशि है, स्कॉर्पियो। बहुत से लोगों की स्कॉर्पियो राशि हो सकती है जिसमें बिच्छू होता है। यहाँ पर भी आया हुआ है कहीं पर, हाँ यहाँ पर बिच्छू है देखिए। नेक्स्ट सैजिटेरियस है, धनु राशि। उसके बाद पाइसिस है, मीन राशि। लिवो है यानी कि सिंह राशि। राखी नाम यहाँ पर मुझे आज चैनल हो रहा है, या राकेश किसी का नाम हो सकता है। नेक्स्ट मुझे राशि जो यहाँ पर महसूस होती है वह है वर्गो, कन्या राशि, कैप्रिकॉन मकर राशि। उसके बाद है टॉरस, वृषभ राशि। टॉरस बहुत स्ट्रांग है, टॉरस सिंबल बना हुआ है। नेक्स्ट मुझे जो राशि यहाँ पर दिखाई देती है वो लिब्रा यानी कि तुला राशि। यहाँ पर मुझे ये लगता है कि जस्टिस चाहते हैं आप, जस्टिस चाहते ही चाहते हैं। आपको लगता है कि मेरे साथ न्याय होना चाहिए, कहाँ पर मैं, मैं गलत हूँ और ये सज़ा मुझे क्यों, मैंने इतना सब कुछ किया, आ, मेरे बारे में ना सोचकर अपने पार्टनर के लिए सब कुछ किया, लेकिन अगर मुझे धोखा मिल रहा है तो वो आपको मंजूर नहीं है। फिर आप सोचते हैं ना कि इस पर्सन को कर्मा मिलना चाहिए, अगर ये पर्सन को मेरे साथ ही छोड़ना था तो आए क्यों मेरे ज़िंदगी में, मुझे खुशियाँ दी, मुझे आदत लगाई अपनी और अभी छोड़ गए। तो ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि बहुत आपको परेशान कर रहा है और नेगेटिव थॉट्स आते हैं। अभी इस पर्सन को लेकर आपके दिल में बहुत नेगेटिव थॉट्स आते हैं। पहले जैसे आप दुआ करते थे ना इस पर्सन को, अभी आपके मुंह से बद दुआ निकलती है, अनजाने में निकलती है, और वो आपको बद दुआ आने के बाद ना आप रोते हैं कि ऐसा क्यों। तो ये कहीं ना कहीं आपका प्यार ही है। मतलब आप बद दुआ भी देते हैं ना तो फिर आप अपने आप को सॉरी कहते हैं कि मुझे ये नहीं कहना था, कि हो गया, उसकी जो किस्मत में लिखा है वो ही होगा। ये भी आप अपने आप को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये पर्सन कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है ना कि धीरे-धीरे ये पर्सन आपकी तरफ कम्युनिकेशन करने की चाहत मुझे दिखाई देता है, कॉल मैसेज आने की चाहत। अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस है तो ट्रैवल करके आ सकते हैं। हाँ, यहाँ पर मुझे एक खास बात दिखाई देती है कि ये पर्सन आपको ब्लॉक करे, या अनब्लॉक करे या कुछ भी करे, लेकिन ये पर्सन आपके पास आना चाहते हैं, ये एनर्जी यहाँ पर है। अभी ये हो सकता है कि इनका वहाँ पर कुछ प्रॉपर्टी है, कुछ फंक्शन है, कुछ रिश्तेदार है, इस सिलसिले में ये पर्सन आपके यहाँ या आपकी सिटी में आ सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, या कुछ ना कुछ होगा, लेकिन आमना सामना दोनों का ज़रूर होगा। और ये कब होगा तो यहाँ पर मुझे सत्रह दिन दिखाई देते हैं, सत्रह दिन या फिर हो सकता है कि बीस दिन के अंदर, सत्रह से बीस दिन के अंदर ये हो सकता है। ये पर्सन को ट्रैवलिंग का बहुत शौक है, ऐसा मुझे लगता है ना कि ये आपके साथ जब से रिश्ते में है, आपने बहुत बार देखा होगा ये पर्सन आज यहाँ तो कल यहाँ, और हमेशा बोलते होंगे कि मुझे ट्रैवलिंग अच्छा लगता है या घूमना मुझे बहुत अच्छा लगता है, और वो भी मेरे दोस्तों के साथ। तो और आपको बिना बताए भी ये जाते थे। तो ये कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ी सी चीज़ें हैं ना, ये पर्सन को फ्रीडम चाहिए, मतलब उड़ना है इस पर्सन को, पंछी जैसा रहना है जिंदगी भर, इसके इनके ऊपर कुछ बंधन नहीं चाहिए, रोक टोक इस पर्सन को बिल्कुल पसंद नहीं है। इनको मतलब दिल की आ, क्या बोलते हैं, मर्जी के मालिक है ना, अपनी मर्जी चलाने वाले, उस टाइप के थोड़े से हैं, जो कि कभी कभार इनके लिए अच्छा भी होता है, कभी कभार इनको परेशानी भी कर जाता है, क्योंकि हर चीज़ आपके फेवर में काम करेगी ऐसा नहीं है, कुछ चीज़ें आपको तकलीफ भी देकर जाती हैं। तो यहाँ पर लेटर्स की बात करेंगे, यहाँ पर लेटर मुझे एम दिखाई देता है, नेक्स्ट मुझे लेटर यहाँ पर बी दिखाई देता है, सी दिखाई देता है, के दिखाई देता है, एल, एच, यू, वी, उसके बाद आई दिखाई देता है, जे दिखाई देता है, ए लेटर भी यहाँ पर आया हुआ है, एस लेटर भी यहाँ पर है। ये कुछ लेटर्स नाम के हो सकते हैं। ए लेकिन यहाँ पर स्ट्रांगली उठकर आया है। एंजल नंबर की बात करेंगे, आज मुझे एंजल नंबर जो दिखाई देता है आ, उसमें थ्री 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 मुझे दिखाई देता है। एंजल नंबर थ्री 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 कुछ खास हो सकता है आपके लिए, आपको दिखाई देता होगा थ्री थ्री थ्री, आपके मोबाइल नंबर में होगा थ्री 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 एक साथ, या आपकी कार में हो सकता है नंबर थ्री थ्री थ्री, ऐसा कुछ तो है, फ्लैट नंबर हो सकता है, कुछ तो थ्री नंबर से रिलेटेड है आपकी एनर्जी। मार्च बॉर्न हो सकते हैं आपके पार्टनर, स्ट्रांगली लगता है। नवंबर बॉर्न हो सकते हैं, दिसंबर बॉर्न हो सकते हैं, अगस्त बॉर्न हो सकते हैं। इनकी बर्थ डेट मुझे कुछ दो दिखाई देती है, या बीस हो सकती है बर्थ डेट, अट्ठाईस हो सकती है, सत्ताईस हो सकती है। इनकी बर्थ डेट मुझे सोलह भी दिखाई देती है, पाँच, ग्यारह और छब्बीस, ये कुछ बर्थ डेट्स मुझे आज यहाँ पर महसूस हो रही है, फील हो रही है।
ये पर्सन सब कुछ ठीक करना चाहते हैं। मतलब ये आ, क्या है ना कि इंसान गलती करता है, इंसान से गलती हो ही जाती है। सिर्फ आपके पार्टनर से हुई है ऐसा मत सोचिए, पूरी दुनिया में सबके साथ गलती होती है। गलती इंसान को क्या सही क्या गलत ये भी सिखा कर जाता है। तो ऐसी ही सिचुएशन यहाँ पर है कि ये पर्सन को अपनी गलती का एहसास हुआ है, जो कि बहुत बड़ी बात है। थोड़े लोगों को होता ही नहीं है गलती का एहसास, अपनी गलती मानते ही नहीं है। तो यहाँ पर ये हो रहा है। और ये पर्सन मुझे ऐसा लगता है ना कि जैसे मैंने कहा था ना कि बहुत से लोगों का रीयूनियन होगा सितंबर में, तो जिनका होना था, जिनके तकदीर में लिखा था, जिनके पार्टनर आने थे, उनका तो हो गए सितंबर में। अभी जिनका अक्टूबर में होना है उनका अक्टूबर में होगा, जिनका नवंबर में होना है उनका नवंबर में होगा। तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तीनों महीने आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। लेकिन उसमें से ज़्यादा मुझे 11 नवंबर खास दिखाई देता है और 11 11 पोर्टल भी है, तो बहुत बड़ा बदलाव आएगा ग्यारह नवंबर के दिन किसी की ज़िंदगी में, ऐसा मुझे लगता है। और ये पूरी दुनिया आपकी बदल देगा, पूरी ज़िंदगी आपकी बदल जाएगी। आप सोच में पड़ेंगे अचानक ऐसा क्यों? तो ये कहीं ना कहीं आपका यूनिवर्स के ऊपर जो विश्वास है वो आपके फेवर में काम कर रहा है। हो सकता है कुछ उपाय आप कर रहे हैं तो रेमेडी भी आपको कामनेस, पॉजिटिविटी, यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कोई मेडिटेशन कर रहा है, कोई किसी ने योगा ज्वाइन किया है, किसी ने डांस क्लास ज्वाइन किया है, सिर्फ और सिर्फ ये गम भुलाने को, no contact सिचुएशन को भुलाने के लिए ये सब आप करते हुए मुझे फील होता है। तो अच्छा वक्त तो है आपकी ज़िंदगी में। जैसे कि बारिश अचानक आती है ना, वैसा ही आपका रीयूनियन अचानक होगा, जब आपने लीस्ट एक्सपेक्ट किया होगा, यानी कि जब आपने सोचना बंद किया होगा कि मेरा अभी पार्टनर मेरे पास आएंगे, तब भी वो आपके सामने रहेंगे। और आप भी यहाँ पर सोचें, यहाँ पर वर्ल्ड ट्रैवल दिखाई देता है। हो सकता है कि आपकी इच्छा है आउट ऑफ कंट्री जाने के लिए, घूमने के लिए, पढ़ाई के लिए, जॉब के लिए, कुछ तो है यहाँ पर आपकी, आपके पार्टनर की इच्छा जो कि पूरी होगी 2024 में। 2024 में बहुत से लोगों का रिश्ता पक्का होने वाला है। अगर ये पर्सन ने आपको ब्लॉक किया है ना, तो अनब्लॉक करने की एनर्जी है और वो भी 16 दिन के अंदर हो जाएगा, यानी या 16 तारीख तक हो जाएगा अक्टूबर के। अनब्लॉक सिचुएशन मुझे दिखाई देती है। यहाँ पर ये पर्सन आपको स्पाई करते हैं। ये पर्सन आपको कहना चाहते हैं ना कि भले मैं तुमसे दूर हूँ लेकिन तुम्हारे ऊपर नजर रखे हुए हूँ, मतलब नजर रखी है इस पर्सन ने। क्या पोस्ट करते हो, किसके साथ चैट करते हो, कितने बजे ऑनलाइन आते हो, ये सब इनको एक अंदर से महसूस होता है, मतलब अपनापन।
मतलब अभी भी तुम मेरे हो, भले मैं तुमसे दूर हूँ, लेकिन तुम सिर्फ मेरी ही हो या मेरे ही हो। इस टाइप की सिचुएशन, मतलब पजेसिवनेस है। खुद भी नहीं आ रहे आपका साथ देने को और आपको किसी और के साथ बर्दाश्त भी नहीं कर सकते। अजीब सा प्यार है आप दोनों का, ऐसा मुझे लगता है। लेकिन ये लव स्टोरी बहुत ही पावरफुल भी दिखाई देती है मुझे। इसमें ट्विस्ट भी है, टर्न्स भी है, अचानक चीज़ें होने वाली है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, लेकिन प्यार बहुत गहरा भी दिखाई देता है। और जैसे जैसे एज, यहाँ पर एज आपकी मुझे लगती है तेईस साल है, चौबीस साल, पच्चीस साल, और जैसे आप सत्ताईस अट्ठाईस साल के होंगे तो बहुत ज़्यादा सीरियस होंगे। बहुत से लोगों की शादी भी हो जाएगी। बहुत ज़्यादा मुझे लगता है ना, अगर कोई फीमेल है यहाँ पर और आप नेगेटिव है, एग्रेसिव है, तो धीरे धीरे आपका ये एग्रेशन भी कम कम होगा आपके पार्टनर का। अभी थोड़ी सी बचपना हरकतें यहाँ पर मुझे दिखाई देती हैं, आपकी हो सकती है आपके पार्टनर की, लेकिन जैसा एज बढ़ता है ना तो एनर्जी भी चेंज होती है। याद रखिए, हमेशा के लिए पार्टनर आपके गुस्से वाले नहीं रहेंगे। अगर है अभी तो धीरे धीरे इनका गुस्सा ठंडा भी हो जाएगा। इनकी इनकी ज़िंदगी में मुझे प्यार की कमी महसूस होती है, जो कि प्यार के रंग आप ही भर सकते हो। स्ट्रांगली मुझे लगता है इस पर्सन की ज़िंदगी में अगर कोई प्यार भर सकता है तो वो आप हैं। आप प्यार दे सकते हो और प्यार से दुनिया जीती जा सकती है, मुझे यहाँ पर ये लगता है। अभी आप पूछेंगे मुझे यही सवाल कमेंट में कि और कितना इंतज़ार, तो आपकी तकदीर में जो लिखा है डिवाइन टाइमिंग नहीं, उतना ही इंतज़ार। लेकिन जैसे मैंने कहा ना कि अक्टूबर पंद्रह एक बहुत ही स्पेशल डे है, नवंबर की ग्यारह तारीख बहुत ही स्पेशल डे है, तो प्लीज़ मैनिफेस्टेशन अपना चालू रखिए, क्योंकि चीज़ें बदलेंगी, वक्त बदलेगा। आज की रीडिंग में इतना ही। अगर रीडिंग आपके साथ रेजोनेट किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.